हेलो फ्रेंड्स वेल्कम टू माई यूट्यूब चैनल और आज की इस वीडियो में हम जानेंगे कि इफ का यूज हम कैसे करते हैं तो सबसे पहले जानते हैं इफ करता क्या है इफ हमेशा इफ एक सिंपल फर्मूला एकसल का जो हमेशा आपको दो वैलू देता है एक ट्रू क कब देता है किसी कंडिशन पर अगर हमने उसको बताया कि यह एक टेबल दिया गया है जिसमें सेरियल लंबर नेम एज दियो गया है अब मुझे जानना है कि यह एडल्ट है कि नहीं है तो उसके लिए हमें कंडिशन यूज करेंगे अगर 18 से उपर इसमें कंडिशन फर आप लॉजिकल टेस्ट देना। लोजिकल टेस्टमाने क्या ऐल्ट आप क्या कंडिशन देना चाहते हैं हम चाहते हैं कि यह वैल्ट तरह गार है अटारर बिल्ट से बड़ी होगी एफब बड़ी हो गई तो सबसे पहले हम देंगे यहां पर देख रहे हैं यह formula गर प्रू आ गया तो हम क्या देंगे तो double code open क्या हम लिखेंगे yes यहां पर हमने देखा था कि yes लिख रहे थे फिर उसके बात second बोल रहा है value if false अकर false आगा तब क्या value यहां पर शोने चाहिए तो हम false के लिए क्या use कर रहते है no तो यहां पर हम लिखेंगे simply no और bracket close कर देंगे फिर से पर समझ लेते हैं if bracket open condition भी हमने कि अगर यहां पर condition क्या होगी d7 यह age वाला column है यह अगर 18 से बढ़ी होकी और condition true पाई जाती है तो true condition के लिए पहला प्रेंट करें yes और false होती है तो second वाला प्रेंट करें अब यहां पर हम करते हैं enter आप देख रहे हैं कि यह बता रहा है कि यह क्या adult है तो बोला नहीं जान की एज 17 और यह adult नहीं है बागी कर चेक करने के लिए यहां से select करके हम drag करेंगे नीचे तक और आप देखेंगे यहां पर जॉन 17 साल का एडल्ट नहीं है एलेक्स 19 साल का यह adult है येस क्यूंकि इसके जटारे से बड़ी है पीटर 21 यह का है और यह सी बात है यह adult है मैक्स है यह 15 का है तो यह adult नहीं है तो simply आज हमने देखा कि if condition के formula से हमने कैसे यहां पर आसानी से चेक कर लिया कि कोई condition true है या false है true के condition में yes आएगा false के condition में no या फिर जो भी हमें type करके हमां देना हो जो भी result output में चाहिए हमें हाँ double cut के अंदर हमें देना पड़ता है तो आज के लिए बस इतना ही thank you so much